हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका super fast study and experiment पर। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आपने थंबनेल में देखा, हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और जानेंगे कि आखिर grease का dropping point क्या होता है। और इसके साथ ही इस वीडियो में हम ये भी जानेंगे Ep-2 Grease जिसका इस्तेमाल सबसे ज़्यादा किया जाता है इंडस्ट्रियल इक्विपमेंट्स में, उसका dropping point कितना होता है। तो बने रहिएगा वीडियो में अंत तक। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, जैसा कि जो grease होता है जिसे हम ल्यूब्रिकेशंस के लिए यूज़ करते हैं, तो जो grease होता है वो कौन से फॉर्म में होता है? वो सेमी सॉलिड फॉर्म में होता है, है ना। यानी कि ना ही वो पूरा सॉलिड होता है और ना ही वो पूरा लिक्विड होता है, वो होता है सेमी सॉलिड फॉर्म में, एक गाढ़ा पेस्ट होता है जैसे कि आपने देखा होगा, और उस फॉर्म को सेमी सॉलिड फॉर्म कहा जाता है या फिर सेमी सॉलिड स्टेट कहा जाता है। तो dropping point क्या होता है? dropping point किसी भी grease का वो टेम्परेचर होता है जिस टेम्परेचर पर आने के बाद में आपका जो grease है वो सेमी सॉलिड स्टेट से लिक्विड स्टेट में चला जाता है under a defined test condition, यानी कि एक टेस्ट कंडीशन में उसे प्रॉपर चेक किया जाता है dropping point को किसी भी grease के, है ना। कहने का मतलब सिंपली ये है कि जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ता जाएगा आपका जो grease होगा वो क्या होगा, पतला होता जाएगा, है ना। और जिस पॉइंट पर वो सेमी सॉलिड से लिक्विड में कन्वर्ट होता है उसी पॉइंट को हम dropping point कहते हैं। अगर हम बात करते हैं Ep-2 Grease के dropping point टेम्परेचर की, तो वो होता है नियरली अराउंड 180 डिग्री सेंटीग्रेड, यानी कि जैसे ही 180 डिग्री सेंटीग्रेड पर आपका जो टेम्परेचर है पहुंचेगा grease का, वो फिर लिक्विड फॉर्म में कन्वर्ट होना स्टार्ट हो जाएगा। तो grease सेलेक्ट करते समय आपको ये ध्यान देना है कि उसका जो ऑपरेटिंग टेम्परेचर है वो उसके dropping point से कम होना चाहिए। कहने का मतलब है 180 डिग्री सेंटीग्रेड अगर उसका dropping point है तो वहाँ पर ऑपरेटिंग टेम्परेचर उससे कम होना चाहिए, तभी आपका grease वहाँ पे रहेगा, नहीं तो क्या होगा, वो रन आउट कर जाएगा, यानी कि वहाँ पर से बाहर की ओर चला जाएगा, प्रॉपर ल्यूब्रिकेशन नहीं हो पाएगा, लेयर जो बनाएगा वो फिल्म वो भी बहुत पतली रहेगी लुब्रिकेशन की, जिसकी वजह से इफेक्टिव लुब्रिकेशन नहीं होगा और आपका इक्विपमेंट फेल हो सकता है। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आई होगी। अगर एक परसेंट भी ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। फिर से मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।